हेलो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है hydraulic filter. मैं Shibashis chandra आप सबका स्वागत करता हूँ मेरे टेक्निकल व्यू चैनल में। और टॉपिक को स्टार्ट करने के पहले मैं बता दूँ, ये पावर पैक का ही पार्ट है जो मैंने लास्ट टाइम डिस्कस किया था, कितने एसेसरीज पावर पैक में लगे हुए होते हैं, उसी में से एक पार्ट है hydraulic filter और उसका एप्लीकेशन और उसके टाइप्स के बारे में जानेंगे। तो चलिए आइए देखते हैं पूरा वीडियो। तो आइए इस सर्किट के माध्यम से देखते हैं कि hydraulic filter का एप्लीकेशन किस किस जगह में है और कौन कौन सा एप्लीकेशन में यूज़ हो रहा है। पहले टाइप के बारे में जान लेते हैं। hydraulic filter में suction filter, pressure line filter and return line filter होता है। और भी फिल्टर होते हैं जैसे ऑफलाइन फिल्टर हो, लेकिन सर्किट का पार्ट नहीं होता, उसको अलग से लगाना पड़ता है। तो आइए सर्किट में देख लेते हैं किसको सक्शन लाइन filter बोलते हैं, किसको प्रेशर लाइन filter बोलते हैं और किसको रिटर्न लाइन filter बोलते हैं। ये वाला को सक्शन लाइन filter बोलते हैं। पंप का सक्शन में जो फिल्टर को यूज किया होता है उसको सक्शन लाइन filter बोलते हैं। अब पंप का डिस्चार्ज के बाद जिस फिल्टर का यूज होता है उसको प्रेशर लाइन filter बोलते हैं। और इसको बोलते हैं रिटर्न लाइन में जो फिल्टर यूज होता है उसको रिटर्न लाइन filter बोलते हैं। फिल्टर बोलते हैं। इस सर्किट को थोड़ा सा स्टडी करेंगे, उसके बाद इस सिंपल सा सर्किट मैंने बनाया है जिसके माध्यम से हम लोग फिल्टर के बारे में जान सकते हैं। उसके बाद मैं बीटा वैल्यू के बारे में भी बताऊंगा कि बीटा वैल्यू कैसे कैलकुलेट होता है, जिसमें फिल्टर का एफिशिएंसी पता चलता है। सक्शन filter लगा हुआ है जो क्यों लगाया जाता है, सक्शन filter क्यों लगाया जाता है, प्रेशर लाइन filter क्यों लगाया जाता है, रिटर्न लाइन filter, इसके बारे में भी जानेंगे। पहले देख लेते हैं कि ये सर्किट क्या बोल रहा है। सक्शन लाइन है, ये टैंक है, ये सक्शन लाइन है जिसमें एक फिल्टर लगा हुआ है। पंप जब भी सक्शन कर रहा है तो फिल्टर के थ्रू सक्शन कर रहा है। जब फिल्टर के थ्रू सक्शन कर रहा है, फिल्टर क्या कर रहा है, जितना भी टैंक में फेरस मटेरियल हो या कुछ भी कंटामिनेशन हो, ये एब्जॉर्ब कर लेगा, उसको पास ऑन होने नहीं देगा पंप तक। तो क्या होगा, पंप फेलियर होने के चांसेस लो हो जाएगा। तो इससे क्या प्रॉफिट हो रहा है, इससे सक्शन filter से पंप सेफ हो रहा है, पंप सेफ हो गया इससे। अब पंप जो फिट कर रहा है प्रेशर लाइन में, तो उसके बाद में प्रेशर लाइन filter है। प्रेशर लाइन में जितना भी कंटेनर को ऑब्जर्व करना है, जितना भी फेरस मटेरियल हो या कंटेनमेंट हो या कुछ भी गंदा जो इसमें है आपका ऑयल में है, वो उसके बाद नहीं जाएगा। तो उससे क्या होगा, लाइन के इक्विपमेंट फेलियर के चांसेस कम हो जाएँगे। लाइन में डायरेक्शन कंट्रोल वाल लगा हुआ, सिलेंडर लगा हुआ है, फिर रिलीफ वाल लगा हुआ है, रिड्यूसिंग वाल लगा हुआ, बहुत सारे वाल लगे हुए रहते हैं, फ्लो कंट्रोल वाल लगे हुए रहते हैं। तो सारे कंपोनेंट का फेलियर का चांसेस लो हो जाएगा, बहुत ज़्यादा लो हो जाएगा। उसके बाद ये रिटर्न आ रहा है, डायरेक्शन कंट्रोल वाल के बाद में ये रिटर्न आ रहा है, रिटर्न लाइन में फिल्टर लगा हुआ है, रिटर्न लाइन फिल्टर। अब क्या है कि पाइपलाइन में फेरस मटेरियल कभी-कभी उससे वेल्डिंग हो या पाइप का बहुत पुराना हो जाने से उसका कुछ-कुछ पार्ट निकलने लगता है। तो जो पाइपलाइन से मटेरियल या कंपोनेंट का कुछ भी ओरिंग ओरिंग कुछ भी मटेरियल उसके थ्रू से आ रहा है तो उसको पकड़ लेगा रिटर्न लाइन फिल्टर। जब रिटर्न लाइन फिल्टर में सारा चीज़ ऑब्जर्व हो जाएगा या उसमें कंटामिनेशन जाके रुक जाएगा तो टैंक में ये नहीं जा पाएगा। टैंक में नहीं जा पाएगा तो क्या होगा, टैंक क्लीन रहेगा, क्लीन रहेगा तो सेम चीज़ रहेगा। आपको फिल्टर चेंज करना है एज पर शेड्यूल। शेड्यूल में सिक्स मंथ हो सकता है, किसी का कोई नास वैल्यू मेंटेन करने के बाद में करते हैं फिल्टर चेंज, तो वो सारा प्रक्रिया है। अगर आप शेड्यूल बेस्ड मेंटेनेंस करते हैं तो वो ज़्यादा अच्छा है। चार महीना से पाँच महीना में एक बार फिल्टर चेंज कर दीजिए, जिससे कि आपका कंपोनेंट का लाइफ बढ़ जाएगा, प्लस ट्रबल फ्री मशीन चलेगा। तो ये हो गया फिल्टर के बारे में। फिल्टर के बारे में सक्शन लाइन फिल्टर में सबसे ज़्यादा मेश साइज यूज़ होता है, हंड्रेड माइक्रोन मेश साइज हो गया। प्रेशर लाइन में छः से लेके दस माइक्रोन का यूज़ होता है, और रिटर्न लाइन में भी सेम सेम यूज़ होता है, दस से ऊपर का माइक्रोन का मेश यूज़ होता है। तो ये हो गया फिल्टर के बारे में। इसके बाद में हम लोग जानेंगे कि बीटा वैल्यू कैसे कैलकुलेट होता है। तो thank you friend for seeing my videos. Please like, share and subscribe for upcoming technical videos. धन्यवाद।